नमस्कार बच्चों, हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं समानांतर श्रेणी यानी arithmeticprogression से संबंधित। ये must to do part का chapter नंबर 5 से रिलेटेड सवाल दिया गया है। ये उन बच्चों के को कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए है जो बच्चे मैथ में असहज महसूस कर रहे हैं, लगता है जो कि मैं किसी कारणवश इस बार पास नहीं हो पाऊँगा, तो मन में इस दुविधा को दूर करने के लिए ये हमारे डिपार्टमेंट ने must to do syllabus दिया है। उसका ये chapter नंबर 5 का जो टॉपिक है समानांतर श्रेणी, उस पे बात कर रहे हैं, उस पे वीडियो बना रहे हैं। तो ये समानांतर श्रेणी जिसका नाम से ही स्पष्ट है, समान अंतर हो, यानी उस श्रेणी में, उस क्रम में जिसमें समान अंतर हो। अब जैसे यहाँ पे देखिए, ये 2 है, 4 है, 6 है, 8 है, तो सब में दो दो का अंतर है, यानी ए वन पर पहला पद को ए कहते हैं या ए वन भी कहते हैं, तो ए वन बराबर में 2 और डी 2 है, तो डी कैसे देखेंगे, ए डी बराबर होता है किसी दो पदों का क्रमागत पदों का अंतर A two minus A one, या यही होता है ए थ्री माइनस इससे पिछला पद ए टू का अंतर, या इससे ए फोर में से ए टू, ए थ्री क्या, इसी तरह से A N minus A N minus one, यानी कोई भी क्रमागत पदों का अंतर जो होता है समानांतर श्रेणी में आता है। अब दूसरा देखते हैं, जो पहला दिया है समानांतर श्रेणी में है कि नहीं है, तो उस पर चर्चा की गई है। अब दूसरा देखिए, इसमें 3 है, 3 है, 3 है, 3 है, तो ये भी समानांतर श्रेणी में है, क्योंकि ए बराबर 3 है और डी बराबर 0 तो है, यानी क्रम में डी समान का ही तो अंतर है, सब में 0 0 का ही अंतर है, तो ये भी समानांतर श्रेणी में। अब तीसरा 8 है, 5 है, 2 है, माइनस एक है, तो दो, इस दोनों में अंतर कितना है, माइनस तीन का, इस दोनों में अंतर माइनस तीन का है, तो ये भी ए बराबर में 8 और डी बराबर में माइनस तीन, तो ये समानांतर श्रेणी में है। अब है सवाल, इस पे महत्वपूर्ण बिंदु जो है उस पे ये चर्चा की गई है। यदि प्रथम पद ए तथा सार्व अंतर डी हो तो समानांतर श्रेणी होंगे। यदि पहला पद ए और दूसरा पद ए टू हो जिसका अंतर सार्वंतर कहलाता है, यानी प्रथम पद ए और सार्वंतर डी हो तो समानांतर श्रेणी में होगा, यानी पहला पद तो होगा ही और सब में समान का अंतर हो, सारे पदों में समान का अंतर हो तो समानांतर श्रेणी में होगा। यानी इस तरह से क्रम बैठता है, ए बराबर में A plus D, A plus, इसमें एक और डी बढ़ गया, ए प्लस टू डी, इसमें एक और डी बढ़ गया तो ए प्लस थ्री डी, तो इस तरह से बस बढ़ता है। ए वन बराबर ए, ए टू बराबर में A plus D, A three बराबर ए प्लस टू डी, इस तरह से बनता है। सार्व अंतर डी बराबर में कोई भी दो पदों का अंतर, अभी मैंने पहले भी बताया था, A two minus A one या A three minus A two. समानांतर श्रेणी श्रेणी में पदों के बीच समान अंतर होता है, नाम से ही स्पष्ट है, समान अंतर सम श्रेणी यानी वह क्रम, वह सीरीज जिसमें समान का अंतर हो, दो पदों में समान का अंतर हो तो समानांतर कहलाता है। इसमें मुख्यतः दो ही फॉर्मूला है। एक तो कहता है समानांतर श्रेणी का एनमा पद ज्ञात कीजिए, तो देखिए यहाँ पे ए एन बराबर में एनमा पद यानी ए एन बराबर में A plus N minus one D, N से एक कम। तो यहाँ पे तो बच्चे फॉर्मूला याद कर लेते हैं, लेकिन एन और ए में अंतर नहीं समझ पाते हैं, एन और डी में अंतर नहीं समझ पाते हैं। कई बार लास्ट वाले पद को एन समझ लेते हैं। तो एन जो होता है, ए एन तो समानांतर श्रेणी का एनमा पद, ए है समानांतर श्रेणी का पहला पद, एन है पदों की संख्या, ये काउंटिंग में कितनी है, लास्ट नंबर नहीं, पदों की संख्या, और डी सार्व अंतर है। और दूसरा इसमें जो फॉर्मूला है वो है समानांतर श्रेणी का एन पदों का योग। सिर्फ दो ही फॉर्मूले पे आधारित है, एक ए एन और एक एस एन, समानांतर पदों का योग। तो एस एन में क्या होता है, एन बाई टू और two A plus N minus one D. तो एस एन, एन पदों का योगफल, एन समानांतर श्रेणी के पदों की संख्या और ए पहला पद और डी सार्वंतर। इसी को एक्सपेंड करते हैं तो एक और फॉर्मूला बनता है एस एन बराबर में, देखिए एन बाई टू और एक बार इसको हम खोलते हैं, ए प्लस ए लिखते हैं और प्लस एन माइनस वन और डी।
तो बच्चों ये, ये देखिए इस ये फॉर्मूला है, देखिए a plus n minus one d, कुछ याद आया? नहीं याद आया तो देखिए ऊपर में हमने यही फॉर्मूला लिखा है a plus n minus one d. तो ये क्या है? A plus n minus one d, वही फॉर्मूला है। तो ये किसका फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला है ए एन का, यानी लास्ट टर्म का। तो यहाँ पे एक और फॉर्मूला बनता है एन बाई टू और ए प्लस ए एन, यानी एल भी लिखा जाता है कई जगह। तो ये फॉर्मूला है। तो देखिए ये फॉर्मूला कब यूज करें और ये फॉर्मूला कब यूज करें, इसमें कोई एक चीज ही फाइंड कर सकते हैं हम, बाकी चीज आपको दिया होना चाहिए। तो यहाँ पे एनमा पद दिया हुआ हो, पदों की संख्या दिया हुआ, ए और लास्ट पद दिया हुआ हो, और यहाँ पे पहला पद हो, एन हो और वन हो, मतलब एन हो और डी हो, तभी निकाल पाएंगे। तो देखिए हम एक बार जो दिया गया है उसको लिख लेते हैं, तब इसको यदि सॉल्व करते हैं तो आसानी होती है जो कि कौन सा फॉर्मूला उस पर अप्लाई हो। आइए अब एग्जाम्पल देखें। अब पहला सवाल दिया है, निम्न समानांतर श्रेणी में श्रेणी में प्रथम पद और सार्व अंतर ज्ञात। तो यहाँ पे पहला पद तो तीन हो गया और दूसरा पद ये हो गया, तो d बराबर में a two minus a one होना चाहिए या ए, तो इसमें से घटा लिए, एक में से तीन गया तो माइनस दो, तो ए बराबर तीन और डी बराबर में माइनस दो। अब दूसरा सवाल है दिया हुआ, कह रहा है समानांतर श्रेणी के प्रथम चार पद लिखिए। पहला पद दिया हुआ है और सार्व अंतर दिया हुआ, तो ए वन बराबर में ए दस होता है, ए टू बराबर में इसमें से ए प्लस डी यानी बीस हो गया, इसमें भी दस और जोड़ दिए जी, हर बार एक और दस दस जोड़ते जाइए क्योंकि सार्व अंतर जोड़ते जाते हैं। ए फोर बराबर ए प्लस थ्री डी यानी ए प्लस तीन गुने दस चालीस, तो ये हो गया। अगला सवाल है, क्या निम्न श्रेणी एक समानांतर श्रेणी है? समानांतर श्रेणी के लिए होना चाहिए जो कि सभी में अंतर समान हो। अब पहला पद तो ए है, ठीक है, इसका अंतर देखिए कितने का है, दो का इसका अंतर देखिए, चार का इसका अंतर देखिए, आठ। तो ये सारे में समान अंतर नहीं है। A two minus A one बराबर ये, A three minus A two बराबर फोर और A four minus A three हो जाता आठ, सोलह में से आठ हो जाता आठ। तो यह एक समानांतर श्रेणी नहीं है क्योंकि पदों के बीच समान का अंतर नहीं है। अब ये सवाल आता है समानांतर श्रेणी का तीसवां पद ज्ञात कीजिए। तो ए दिया हुआ है दस, डी दिया हुआ है डी हम निकाल लेंगे तो ये देखेंगे माइनस तीन आया, एन दिया हुआ है तीस, तो ए तीस, तो ए एन का फॉर्मूला है हमारे पास ए एन बराबर में A plus N minus one D, तो ए के बदले हमने ये रख दिया दस और डी के बदले एन हमारे पास तीस है तो तीस से एक कम उनतीस आ गया और माइनस तीन से गुण डी जो है माइनस तीन है तो इससे गुना कर दिया तो ये आ गया हमारे पास आंसर। अब इसी तरह कहता है इसमें आता है कौन सा पद जीरो हो या ऋणात्मक हो, इसी तरह का सवाल आता है तो लेस देन जीरो कर दीजिए या तो माना कि समानांतर श्रेणी का एनवा पद जीरो है, ए एन बराबर में जीरो, तो पहले ए वन क्या है, डी क्या है निकाल ले, ए वन बराबर सत्ताईस, डी बराबर में दो पदों का अंतर देखें तो हमारे पास माइनस तीन हो गया, तो ए एन बराबर में ये होनी चाहिए फॉर्मूला। अब ए एन बराबर में हमने मान लिया जीरो है, एनवा पद जीरो है तो ये बराबर जीरो, तो हमने उसका वैल्यू रखा तो ये आ गया एन बराबर थ्री एन बराबर थर्टी आ जाएगा सॉल्व करने के बाद, तो एन का मान दस आ जाएगा। तो इसमें पूछ रहा है जो कि अतः कौन सा पद समानांतर श्रेणी का कौन सा पद जीरो है, तो समानांतर श्रेणी का दसवां पद जीरो है। इसी तरह अगला सवाल है, यदि किसी समानांतर श्रेणी में ए बराबर में माइनस चार, बी बराबर में तो एन बराबर में सात, ए एन बराबर में चार है तो ए ज्ञात कीजिए। यहाँ पे ए एन दिया हुआ है चार, तो ए एन बराबर में फॉर्मूला है हमारे पास, तो हमें पुट करना है ए एन बराबर में चार है, जो है वैल्यू वो पुट करते जाए तो ए का वैल्यू ट्वेंटी एट आ जाता है। इस तरह से सवाल है। और देखते हैं अब अगला सवाल है समानांतर श्रेणी के एन पदों का योग निकालने वाला फॉर्मूला यहाँ पे यूज हो रहा है। तो यहाँ पे दिया हुआ है ये दो सात बारह के दस पदों का योग, तो एन बराबर में ए बराबर में दो, डी का वैल्यू दो पदों का अंतर निकाल लिए पाँच, एन दिया हुआ है दस, तो एस दस निकालना है। तो एस एन का एक बार फॉर्मूला लिख लें, S N equal to N by two, two A plus N minus one D. अब इसमें हमने पुट किया ए वैल्यू, डी की वैल्यू, एन की वैल्यू, तो एस टेन निकाला तो ये आया इसका आंसर। इसी तरह कहता है यहाँ पे प्रथम इसके समानांतर श्रेणी के प्रथम 22 पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे n बराबर 22 हो गया, n बराबर में 22 और a की वैल्यू 8 है, d का वैल्यू इसमें से घटाया तो माइनस पाँच आ गया, n वैल्यू तो एस ट्वेंटी टू लगाया, तो एस एन का फॉर्मूला हमने लिख दिया, फिर इसके वैल्यू पुट कर दिए तो इसका वैल्यू ये आ गया। अब इस तरह से आपके लिए अभ्यास का भी कुछ सवाल दिया गया है जिसको आप प्रैक्टिस करें और बनाएं। आइए हम अभ्यास वाले प्रश्न की चर्चा करें। यहाँ पहला सवाल है, इसमें प्रथम पद और सार्व अंतर ज्ञात करना है। तो प्रथम पद ये हो गया, प्रथम पद ए वन बराबर में माइनस पाँच और सार्व अंतर किसी दो का अंतर, दो पदों का अंतर होता है, टी बराबर में ए टू है पहले माइनस वन और माइनस और फिर माइनस फाइव, तो ये हो गया माइनस वन और प्लस फाइव, तो इसको सॉल्व करने पे फोर आता है, तो ए का वैल्यू और टी का वैल्यू आ गया। अब दूसरा सवाल कहता है इसके प्रथम चार पद लिखिए। ये यहाँ पे ए वन की वैल्यू दिया, ए तो दिया ही हुआ है माइनस टू, और सब में जीरो लिखना है। ए वन बराबर में माइनस टू, ए टू बराबर में क्या हो जाएगा, ए टू में से, बराबर में ए प्लस वन डी होता है minus two plus zero, A three बराबर, बराबर में माइनस टू और ए थ्री बराबर में माइनस टू में फिर जोड़ो जीरो, तो ये हो जाएगा माइनस टू। तो इसी तरह सारे minus two minus two minus two हो जाएंगे इसके प्रथम चार पद। अब अगला है समानांतर श्रेणी, इसका कौन सा पद अठहत्तर होगा, सेवेंटी एट होगा। तो हमारे पास फॉर्मूला है, यहाँ पे देखिए एन बराबर दिया हुआ है, ए बराबर दिया हुआ है तीन, डी बराबर में इस दो पदों का अंतर यदि करते हैं तो पाँच आता है, A two minus A one, और ए एन बराबर दिया हुआ है अठहत्तर है, कौन सा पद है, तो ए एन का पद, ए एन मा पद अठहत्तर है। तो अब फॉर्मूला क्या है, ए एन का फॉर्मूला है A plus N minus one D, इसको पुट करें और ये सेवेंटी एट होनी चाहिए। ए का ए वन क्या है हमारे पास? तीन है, प्लस एन माइनस वन नहीं पता है, एन नहीं पता है, और डी की वैल्यू है हमारे पास पाँच बराबर में अठहत्तर। इसको सॉल्व करें एक बार, या तीन उधर ले जाएंगे तो भी चल जाएगा। तीन प्लस पाँच प्लस पाँच को एन से गुना करें तो फाइव एन और प्लस फाइव, ये minus five, minus five is equal to अठहत्तर। तो इसको सॉल्व करेंगे, पाँच एन यहाँ रहने दें और ये क्या हो जाएगा, दो माइनस टू, माइनस टू इसमें दूसरे साइड ऐड हो जाएगा, सेवेंटी एट प्लस टू हो जाएगा तो ये हो जाएगा एट्टी। तो फाइव एन बराबर में एट्टी, तो एन बराबर में, एन बराबर में एट्टी का एट्टी अपॉन में फाइव कितना हो जाएगा, फाइव सिक्सटीन। तो सोलहवां पद आपका जो होगा वो सेवेंटी एट होगा। अगला है चौथा सवाल, यदि किसी समानांतर श्रेणी में ए एन बराबर में थ्री प्लस फोर एन हो तो इस समानांतर श्रेणी का प्रथम पद और सार्व अंतर ज्ञात कीजिए। तो ये ए एन बराबर में देखिए ये ऐसा दिया होता है, टी एन भी लिखा होता है कई बार, तो टर्म वन वहां पे समझे। तो ए, ए, ए एन बराबर में दिया हुआ है, ए एन बराबर में थ्री प्लस फोर एन, तो एन का वैल्यू रखते जाए और पदों की संख्या आती जाएगी। ए एन बराबर एक रखने पर ए वन तो क्या हो जाएगा, तीन प्लस चार गुने एन, चार गुने एक तो यानी ये हो जाएगा सात। ए टू, ए टू बराबर में एन बराबर टू रखने पर तीन प्लस चार में से चार दूनी आठ, तो आठ तीन ग्यारह हो गया। ए थ्री बराबर में क्या होगा, तीन प्लस चार को तीन से करेंगे गुना बारह, तो ये पंद्रह हो गया। तो सार्व अंतर, सार्व अंतर क्या है, डी बराबर में क्या होता है, डी बराबर में होता है A two minus A one. तो इस दोनों को घटाएं तो ये हो जाएगा ग्यारह में से सात गया तो चार। तो आपसे जो पूछा जा रहा है प्रथम पद और सार्व अंतर, तो प्रथम पद आपका ये हो गया सात और प्रथम पद सात हो गया और सार्व अंतर चार हो गया। अब अगला सवाल देखते हैं। ये कह रहा है इसमें कौन सा समानांतर श्रेणी में इसके प्रथम बारह पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे देखिए आपके पास दिया हुआ है ए वन ए वन बराबर में दिया हुआ है माइनस सैंतीस, ए टू बराबर में दिया हुआ है माइनस तैंतीस, तो डी निकल जाएगा A two minus A one, A two minus A one यदि करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस थर्टी थ्री और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थर्टी सेवन, यानी माइनस थर्टी थ्री और ये माइनस और फिर माइनस थर्टी सेवन, तो करेंगे तो ये फोर आ जाएगा। अब आपसे पूछा जा रहा है जो प्रथम बारह पदों का योग, यानी एन बराबर में बारह, तो एस एन का फॉर्मूला क्या है, N by two, two A plus N minus one और डी। अब इसमें एन बाई एन के बदले हमने रख लिया बारह, बारह बटे दो और टू ए दो और एक, ए की वैल्यू है हमारे पास, ए वन की value minus thirty seven, minus thirty seven plus N का वैल्यू बारह में से एक गया ग्यारह और डी का वैल्यू आया था चार, तो अब इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा छः, छः और इसको करेंगे तो सात दूनी चौदह, तीन दूनी छः, एक सात, seventy four, minus seventy four, और इसको करेंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस आता है, प्लस चौवालीस, तो ये आ जाता है माइनस थर्टी बराबर में सिक्स इंटू माइनस थर्टी, तो आ जाएगा एक सौ अस्सी, माइनस एक सौ अस्सी, ये दिया हुआ है आंसर। इस तरह के सवाल आते हैं इसमें। इसके अलावा भी एक और प्रश्न आता है जो हम इसमें डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। एक तो ए एन बराबर तो दिया ही होता है, ए एन बराबर में दिया होता है, जैसे हमने डिस्कस किया एन प्लस फाइव, इस तरह से दिया होता है। एक एस एन बराबर भी दिया होता है, एस एन बराबर आपको दिया होगा एन स्क्वायर माइनस थ्री या थ्री एन, इस तरह से दिया होगा। तो यहाँ पे आप उसका यूज करके एन का वैल्यू एस वन रखेंगे तो ये हो जाएगा वन स्क्वायर माइनस थ्री और वन, तो ये हो जाएगा माइनस टू, एस टू हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर और थ्री इंटू टू, तो आ, क्या हो जाएगा, चार में से छः गया तो ये भी माइनस टू। एस थ्री तो यहाँ कहने का मतलब ये है कि ये जो ये आएगा ये हो जाएगा एस एक पदों का योग ये, और ये होता है एस टू होता है A one plus A A one plus A two. तो इस तरह से यदि आए तो आप सवाल को देखिए, पहले ए वन निकालना होता है तो ए वन बराबर में एस वन, ए टू निकालना हो तो एस टू में से एस वन गया, ए थ्री निकालना हो तो एस थ्री में से एस टू गया। तो इस तरह से आप ए पी निकाल सकते हैं, समानांतर पद निकाल सकते हैं और फिर पदों की संख्या भी निकाल सकते हैं। जो भी पूछा जाए इससे आप सार्वंतर डी निकाल, डी पूछा जा सकता है, ए पी पूछा जा सकता है। तो इस तरह से इस फॉर्मूले को यूज करके आप बनाएं। धन्यवाद। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।